Hello दोस्तों, आज हम करेंगे inverse function theorem. Inverse function theorem करने से पहले मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट बताना चाहता हूं, क्योंकि ये फैक्ट जो मैं आपको पहले एक्सप्लेन करूंगा ये डायरेक्ट थ्योरम में हम यूज करेंगे। तो ध्यान से इन कंसेप्ट को देखिएगा, समझिएगा, ताकि आपको थ्योरम समझने में आसानी रहे। और एक इम्पोर्टेंट बात, आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, या कुछ कमी है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं या हमारी मेल पर मेल करें। Keep supporting the Aryabhatta. हाँ तो दोस्तों, अब हम टॉपिक पर आते हैं। कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग पढ़ेंगे भाई हम। कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग क्या होता है? Let X D be a metric space. X D क्या है? एक मैट्रिक स्पेस है और फाई मैपिंग है X to X. If there exist a number, एक नंबर इस तरह से एग्जिस्ट करना चाहिए, there exist a number 0 1 के बीच में, 0 1 के बीच में होना चाहिए, 0 नहीं होना चाहिए और 1 नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, इनके बीच में होना चाहिए भाई। सच that किस तरह से कि फाई एक्स और फाई वाई, इसका डिफरेंस है जो difference of phi x and phi y less than equal to जो नंबर एग्जिस्ट करेगा वो सी, और डिफरेंस ऑफ एक्स वाई, और एक्स वाई कहाँ से होंगे? एक्स से होंगे, ठीक है ना। फिलहाल तो आप इनकी डेफिनेशन पर ध्यान दीजिए, जब हम थ्योरम में इनका यूज करेंगे तो एक बार फिर हम आपको अच्छी तरह से बताएंगे कि क्या है ये। तो फिलहाल आप इसको बस ध्यान से सुन लीजिएगा। तो XD क्या है? मैट्रिक्स स्पेस है और फाई एक मैपिंग है, और एक नंबर इस तरह से अगर एग्जिस्ट करे 0 1 इंटरवल के बीच में, ना 0 होना चाहिए 1, क्योंकि ओपन इंटरवल है, इनके बीच में लाई करना चाहिए। तो हम फाई एक्स और फाई वाई का difference less than equal to C d x y for all x y belong to X, x y हम बता देंगे कहाँ से। तो अब इस केस में ये डेफिनेशन है भाई, है ना ये, तो हम said to be contraction x to x, तो कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग कहा जाएगा फाइव को, अगर ये चीज होगी तो, ठीक है भाई। आगे देखो बनाच कॉन्ट्रैक्शन प्रिंसिपल क्या होगा। बनाच कॉन्ट्रैक्शन प्रिंसिपल देखो क्या होगा। Let X T be a complete metric space, complete metric space है, और let phi be contraction, contraction mapping में बता दिया, फाई उसी तरह की मैपिंग है, of x into x, there exist one and only one small x belong capital X such that phi x is equal to x। समझ में आया भाई? तो ये दो नॉर्मल सी डेफिनेशन थी, आप इनको बस सुन लीजिएगा। सो INVERSE FUNCTION THEOREM पढ़ेंगे हम। INVERSE FUNCTION THEOREM की स्टेटमेंट क्या कहती है? Let f be a C dash mapping. F कैसी मैपिंग है? C dash mapping of an open set E, subset है आर एन का इंटू आर एन में। एफ डैश ए इन्वर्टिबल है, इन्वर्टिबल मतलब 1 1 भी है, ऑन टू भी है। For some a belong to E and f of a is equal to b, then हमें दो पार्ट प्रूव करने हैं इसके। तो पहले पार्ट को हम फर्स्ट वीडियो में करेंगे, दो पार्ट में हम इस थ्योरम को कंप्लीट करेंगे। तो पहले पार्ट में हम पार्ट ए को समझेंगे। There exist open set U and V in Rn such that A belong to U और B belong to V. F is 1 1 on U and f of U is equal to V। ठीक है ना भाई। सी डैश मैपिंग है एक F और ओपन सेट E है वो सब सेट आर एन का है आर एन में ही, और एफ डैश इन्वर्टिबल है और एफ ऑफ ए ये बी के इक्वल है। तो दो open set U and V है आर एन में, और इस तरह से कि ए तो यू में है और बी वी में है, एफ 1 1 है और ऑन you, तो हमें ये दिखाना है, ठीक है ना। तो देखो, और दूसरे में क्या है कि g is inverse of define in V, define by g f of x is equal to x, x U में से है और then g belong कर जाएगा सी डैश you we में। तो इसकी डेफिनेशन हम बाद में देखेंगे क्योंकि प्रूफ को हम सेकंड पार्ट में देखेंगे। तो अब देखो भाई यहाँ तक पार्ट ए का प्रूफ करेंगे भाई हम, ए के लिए है ये प्रूफ, ठीक है। तो इसको करेंगे, देखो कैसे होगा। हमें let f dash a is equal to capital A, then f dash a is equal to capital A हमने लेट कर लिया भाई। Then we choose lambda. हमने लैम्डा इस तरह से चूज करा है कि सो that lambda इस तरह से हमने लिया है, ए इनवर्स है और इसके हम नॉर्म को अप्लाई करें तो 1/2 लैम्डा हो गई, ठीक है। इसको हम इक्वेशन नंबर 1 का नाम दे देते हैं। इक्वेशन 1 में देखो क्या किया है, एफ डैश ए लेट किया है और फिर एक लैम्डा चूज किया है इस तरह से कि ए इनवर्स इसकी norm is equal to 1/2 lambda है, इक्वेशन 1। अब बाई हाइपोथेसिस By hypothesis f is a C dash mapping है भाई, C dash mapping है f, given है स्टेटमेंट में, f is a C dash mapping for that, इस तरह से कि f belong करेगा C dash E में, और तो फिर यहाँ से हमें फॉलो होता है it follows that f dash कैसा होगा, कंटिन्यूज होगा। It follows that f dash is continuous को मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, continuous mapping of E into L R N, ठीक है ना। ये तो ये इस तरह से लगाओ या ना लगाओ कोई दिक्कत नहीं है। In particular f dash is a continuous at A, और A कहाँ से है, E से। Then there is a open ball होगी यहाँ पर, there is a open ball U, open ball U इस तरह से होगी, मतलब कि ओपन बॉल सबसेट होगी ई का, ठीक है। और विद सेंटर, और इसका जो सेंटर होगा विद सेंटर, जो इसका सेंटर हो ए बिलोंग टू ई, ठीक है, सच that इस तरह से होगा इसका सेंटर कि f dash x minus f dash a, f dash x minus f dash a, इसकी नॉर्म को हम अप्लाई कर दें तो ये होगी लेस देन लैम्डा, ठीक है। और हम ये बता देंगे कि एक्स you में से है, ठीक है, एक्स you में से है। तो हमने ये डिफाइन किया है। और यहाँ पर देखो एफ डैश एक्स, देखो क्या किया है भाई, हमने एफ डैश ए को ये मान लिया, एफ डैश ए को ए मान लिया है, तो फिर हमने चूज इस तरह से किया ए इनवर्स को 1/2 लैम्डा। हाइपोथेसिस है सी डैश मैपिंग है तो ये बताता है कि एफ बिलोंग करेगा एफ डैश सी में, और it follows that f dash is continuous भी होगा भाई इंटू एल आर एन में, तो particular f dash is a continuous at A, और ए कहाँ से है, ई में से। There is open ball U इस तरह से होगी कि you subset होगा with centre A belong to E, हमने ये डिफाइन कर दिया, ठीक है ना, एफ डैश एक्स। लेकिन एफ डैश ए को मैंने क्या मानना था, ए का इक्वल मानना था, तो मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूँ ना, एफ डैश एक्स माइनस ए, इसकी जगह ए रख सकता हूँ यहाँ से, तो ये चल ही रहा है, ठीक है। और ये क्या है, लेस देन लैम्डा, और वो बता दो कि एक्स you में से है, जैसे वहाँ बता दिया था, बस कुछ नहीं करा, ये स्टेप एज it is है, यहाँ पर ए पुट किया है, ठीक है भाई। और आप ये लिख दीजिएगा कि हमने ये बाई इक्वेशन 1 में था ना, जो ये इक्वेशन 1 का सिस्टम था, बाई इक्वेशन 1 से कर दिया भाई हमने ये। और जो अब ये इक्वेशन बनी है f dash x minus a less than lambda x u में से है, इसको हमने इक्वेशन नंबर 2 का नाम दे दिया भाई, ठीक है ना। यहाँ तक हमने क्या काम किया। आगे देखो, now we associate to each y belong to Rn, ठीक है। ए फंक्शन फाई, ए फंक्शन को मैं शॉर्ट में लिख दिया, फंक्शन फाई डिफाइंड बाय, तो एक फंक्शन फाई को डिफाइन कर देता हूं भाई मैं, phi x x plus a inverse y minus f x, और x कहाँ से है, u से है। इसको हम इक्वेशन नंबर 3 का नाम दे देते हैं। x u से है भाई, ठीक है ना, ये अलग काम है, मतलब x u से है, कोई दिक्कत है भाई, x u से है और फाई x हमने एक मैपिंग डिफाइन कर दी। यहाँ तक समझ में आया होगा भाई। यहाँ तक हमने f dash ए को इक्वल माना है और ये एक मैपिंग इस तरह से डिफाइन की है, आई फिर सी डैश मैपिंग है तो यहाँ से कंटिन्यूस हो जाएगी, ओपन बाल होगी इस तरह से, और फिर ये हमने मान लिया तो ये f dash x less than lambda, तो हमने एफ डैश एक्स है यहाँ पर ए पुट कर दिया और लेस देन लैम्डा। अब हमने ये मैपिंग को डिफाइन किया है, इससे अब हमारा काम चलेगा। आगे देखो, हम ये कह देंगे कि फ्रॉम इक्वेशन थर्ड, तीन इक्वेशन ये ध्यान में रखनी होंगी, ये इक्वेशन कैसे बनी है, फिर यहाँ तक तो आगे देखो कैसे होगा काम अब, ठीक है। Equation 3, it is clear that कि y क्या होगा, fx के इक्वल होगा। Y is equal to f x लेते हैं तो क्या होगा, देखो भाई y को हम fx के इक्वल ले लेते हैं, यहाँ पर y है ना जो fx के इक्वल लेंगे तो देखो क्या होगा, phi x x plus a inverse, यहाँ fx रखेंगे और fx ये तो कैंसिल हो जाएगा, जीरो बचेगा ना, और x zero की किसी के साथ मल्टीप्लाई जीरो, तो हमने ये डिफाइन कर दिया कि phi x is equal to x होगा भाई, है ना। तो हमने क्या दिखा दिया कि phi x is equal to x, तो phi x is equal to x आ गया। तो हम ये कह देंगे कि ये कह सकते हैं कि x is fixed point of phi, fixed point of phi. On other hand हम x is a fixed point of phi हो गया भाई ये, और तो फिर हमें क्या होगा, we have, ये मैपिंग डिफाइन करने के बाद हमने कुछ भी नहीं किया है, ये मैपिंग हमने डिफाइन की है इस तरह से भाई phi x x A inverse y minus f x, A inverse y minus f x, S लगाया और फिर y की जगह एफ एक्स पुट करने के बाद हम फाई एक्स को x को के इक्वल दिखाने में कामयाब रहे हैं। अब देखो भाई, हम जो हमारी इक्वेशन थी फाई एक्स, इक्वेशन थर्ड को मैं फिर लिख रहा हूँ, phi x A inverse y minus x, ठीक है, ये इक्वेशन लिख दी भाई। अब जो फाई एक्स की वैल्यू है कितनी है, वो x है, तो यहाँ पर रखता हूँ भाई मैं x plus A inverse y minus f x, ठीक है। और x को अब उस तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो, और जीरो होने के बाद हम यहाँ पर बचेंगे कि A inverse y minus f x। तो भाई या तो ए इनवर्स जीरो हो सकता है या फिर ये ब्रैकेट जीरो हो सकती है, लेकिन ए इनवर्स जीरो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ए is invertible, इसलिए नहीं हो सकता भाई ये जीरो, ठीक है। ए इन्वर्टिबल है, ये जीरो नहीं हो सकता, हम ये कहेंगे। तो ये जीरो नहीं हो सकता तो इसको जीरो होना पड़ेगा भाई। Y minus f x is equal to zero, तो y की वैल्यू क्या आ गई भाई, एफ एक्स, ठीक है। ये रिजल्ट हमने यूज भी किया था ना, I y is equal to f x, तो ये इस तरह से था भाई, समझ में आया है, करना है ये भी यहां तक समझ में आया है। तो y is equal to f x दिखाने के बाद हम ये कहेंगे कि thus from equation third, equation third वही जो हमने यहाँ पर डिफाइन की थी इक्वेशन में, we conclude that, हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं, we conclude that y is equal to fx if and only if, मतलब if x is fixed point of phi, है ना, fixed point of phi. देखो भाई हमने ये दिखा दिया ना इक्वेशन थर्ड में, हमने ये कंक्लूड किया कि y is equal to f x है तो x क्या है, फिक्स पॉइंट फाई का। अगर x fix point है फाई का तो y is equal to f x है। देखो अब हमने इक्वेशन थर्ड तो डिफाइन की ही थी, इक्वेशन थर्ड हमने phi x is equal to x A inverse y minus f x ये डिफाइन की थी। तो फिर हमने y is equal to f x लिया तो क्या आया, phi x is equal to x, तो x fix point हो गया। और if and only if की कंडीशन दिखा दी ना हमने, तो y is equal to f x लेते तो x fix point आएगा। अगर हम x को फिक्स पॉइंट ले गए यहाँ पुट करेंगे तो y is equal to f x आएगा। तो हम ये नहीं लिख सकते कि thus from equation third we conclude that y is equal to f x if and only if x is fixed point of phi। ठीक है, ये होगा तो ये होगा, ये होगा तो ये होगा, मतलब हमने ये दिखा दिया। ये दिखाने के बाद तो ठीक है ना, यहाँ तक समझ में आया है। थ्योरम देखो लंबी है लेकिन आसान है, ध्यान से समझनी है। आप यहाँ तक इस थ्योरम के दो पार्ट बना सकते हैं। जैसे एक पार्ट तो यहाँ से कि हमने ये इक्वेशन जो डिफाइन की है, ये इक्वेशन डिफाइन की है, इस इक्वेशन को ध्यान में रखना अच्छी तरह से, बिल्कुल आसान है। Phi x x plus A inverse y minus f x, फिर इसमें y minus F x करेंगे, phi x is equal to x आ जाएगा, और फिर ये x is fix point of phi है ना, तो ये हो जाएगा। और फिर ये होने के बाद आप x की वैल्यू आप यहाँ निकाले, ये मैपिंग को वापस लेकर यहाँ x रखेंगे तो x A inverse y minus f x ये जीरो, तो y is equal to f x आ जाए। ये जीरो नहीं हो सकता, इन्वर्टिबल है, तो इसको जीरो y। तो यहाँ तक हम ये कह देंगे कि भाई हम इक्वेशन थर्ड से ये कह देंगे कि x fix point है तो y is equal to f x है, y is equal to f x है तो x fix point है फाई का। ठीक है, तो एक पार्ट में तो यही किया है। इससे पहले क्या किया था हमने, एक एफ डैश ए माना था और चूज किया था कि लैम्डा इनवर्स 1/2 लैम्डा है ना। हाइपोथेसिस सी डैश मैपिंग थी तो ये इस तरह से होगी और फिर यहाँ से कंटिन्यूज हो जाएगी, कंटिन्यूज हो जाएगी तो फिर हमने ये एफ डैश एक्स और फिर यहाँ से एफ डैश ए को ए रखा था तो ये था। फिर हमने फाई को डिफाइन किया था आगे, तो फिर मैं बता ही चुका हूँ। ठीक है ना, ये किया है भाई, ध्यान से समझिएगा, कुछ भी नहीं है थ्योरम में, आसान है। देखो अब आगे जो इक्वेशन थर्ड है, इक्वेशन थर्ड हमने जो डिफाइन की थी उसका हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं। ठीक है ना, तो डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो देखो क्या होगा, हम ये लिखेंगे since phi dash x और x का 1 होगा तो हम उसको आई लिख सकते हैं, आइडेंटिटी मतलब 1। और अब यहाँ से देखो a inverse y, y constant है, ये भी कांस्टेंट, तो इनका दोनों का डेरिवेटिव 0 और प्लस माइनस, अब ये अंदर मल्टीप्लाई होगी, इसकी अंदर मल्टीप्लाई होने के बाद ये ए इनवर्स वाई होगा, x है नहीं, कंप्लीटली 0, और फिर प्लस माइनस माइनस, और ए इनवर्स कांस्टेंट है और एफ एक्स है तो एफ डैश एक्स हो जाएगा भाई। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया है भाई। सिंपल डेरिवेटिव किया है एफ डैश एक्स, इसको 1 की आइडेंटिटी लिख दिया और ये कांस्टेंट था 0 और फिर इसके साथ माइनस, है ना, समझ में आया है। अब देखो ये होने के बाद हमने क्या किया है, हम इसको ये लिख सकते हैं ए इनवर्स ए, भाई ये आइडेंटिटी ही होगा, और A inverse f dash x तो है ही। समझ में आया है? मैं सिर्फ ये तो HD चल ही रहा है, लेफ्ट तो राइट को बता रहा हूँ क्या होगा, ठीक है ना। अब देखो यहां से मैं क्या कॉमन निकाल सकता हूँ, ए इनवर्स कॉमन निकाल सकता हूँ, ए इनवर्स कॉमन निकालूंगा, यहाँ ए बच जाएगा, यहाँ एफ डैश एक्स बच जाएगा। समझ में आया भाई यहाँ तक? और जो हमारा साइड में फाइव डैश एक्स था वो तो लो भाई ये चल रहा है फाइव डैश एक्स, ठीक है, यहाँ तक समझ में आया है। अब देखो इक्वेशन 1 और 2 क्या बताती है हमें, ठीक है भाई, यहाँ तक समझ में आया है ना। इक्वेशन 1 और 2 का हम जिक्र करेंगे। देखो पहले एक बार मैं थोड़ी बात और बता दूं, फाइव डैश एक्स और 1 और 2 से हम ये कह सकते हैं कि ये एग्जिस्ट करेगा, मतलब हम दोनों तरफ क्या करेंगे, नॉर्म अप्लाई कर देंगे, यहाँ भी कर दें भाई, ठीक है। हमने सिर्फ नॉर्म को अप्लाई किया है और नॉर्म अप्लाई की है तो अब देखो जो फाइव डैश एक्स है ये अलग अलग अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, लेस देन इक्वल का निशान आ जाएगा, और ए एफ डैश एक्स ये तो है ही भाई, समझ में आया है ना, और ये नॉर्म अप्लाई कर दी, ठीक है। अब इक्वेशन 1 और 2 को आप ध्यान से देखोगे ना, देखो क्या था उसमें, मैंने बताया था इसकी वैल्यू को भी डिफाइन किया था और इसको भी बताया था, देखो ठीक है ना। हमने ये अप्लाई करने के बाद हम 1 और 2 से देखो ए इनवर्स की हमने ये डिफाइन किया था 1/2 लैम्डा, और इसको भी हमने डिफाइन किया था एफ डैश एक्स, ये एक मैपिंग माननी थी हमने, और लेस देन लैम्डा। तो ये भाई यहाँ से माइनस कॉमन निकालने की क्या दिक्कत है, नॉर्म कह लो मोड कह लो, मतलब यहाँ ये प्लस हो जाएगा तो इसको हम लैम्डा के इक्वल बता देंगे, समझ में आया है ना। तो ये 1 और 2 से करेंगे भाई, तो इसको क्या बताया हमने 1/2 लैम्डा, और इसको क्या बताया लैम्डा, कहाँ से बताया ये भी बता दो, बाई इक्वेशन 1 एंड 2, ठीक है। तो हम लैम्डा से लैम्डा कैंसिल कर सकते हैं, तो हम ये दिखा दिया कि फाइव डैश एक्स और ये लेस देन 1/2 इक्वल, और x कहाँ से था, u से था। अब देखो भाई हम इसको इक्वेशन नंबर 4 का नाम दे देते हैं, समझ में आया है ना यहाँ तक। तो वहां तक मैं समझा चुका था कि if एंड ओनली if की कंडीशन कैसे बनी थी। फिर हमने डेरिवेटिव किया था थर्ड का, डेरिवेटिव होने के बाद इसको हम इस तरह से इनवर्स को हमने निकाल लिया था। फिर हमने यहाँ पर नॉर्म को अप्लाई कर दिया दोनों तरफ, तो फिर हमने यहाँ पर ये 1 और 2 से वैल्यू को रिप्लेस किया और ये दिखाने में हम क्या कामयाब रहे। ये लैम्डा था भाई, कैंसिल हो गया था। अब देखो हमने एक डेफिनेशन बताई थी भाई शुरू में, वो डेफिनेशन क्या, देखो हमने डेफिनेशन बताई थी ना कि अगर c belong करे 0 1 में से, तो देखो c belong कर गया 0 1 में से, 0 और 1 के बीच में है ये वैल्यू 1/2, और तो फिर हम इस को कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग की जो डेफिनेशन है, दो पॉइंट लेंगे, x y लेंगे और x में से फिर वो ये मतलब हम डेफिनेशन को यूज करेंगे। देखो किस तरह से यूज करेंगे ध्यान से। तो हमने क्या कहा कि भाई phi dash x 1/2 के इक्वल आ गया भैया, लेस है इससे, तो hence for x1 x2, x1 x2 u में से लिए भाई मैंने, तो then we have phi x1 minus phi x2, बताया था ना डिफरेंस, और इसका मोड है तो मोड एक बार ले लो, दो बार ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, मोड कह लो नॉर्म कह लो, ठीक है ना, आप नॉर्म वैसे मोड ही मान लो आप इसको, ठीक है ना। तो सिंपल भाषा में मैं बता रहा हूँ आपको ये थ्योरम x1 minus x2, समझ में आया है यहाँ तक? अगर समझ में आया तो देखो भाई इसको 5 का नाम दे देंगे। इसमें देखो कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग थी XD matrix space, और ये मैपिंग इस तरह से एक नंबर एग्जिस्ट करना चाहिए, तो एक नंबर एग्जिस्ट किया भाई 1/2 0 1 के बीच में, और d of difference x y का हम ले सकते हैं और c वो नंबर। देखो डिफरेंस एक्स वाई का, एक्स और वाई, वाई की जगह मैंने x2 ले लिया बस, तो difference phi x1 minus phi x2, और ये अप्लाई कर दिया मोड माइन लेस देन m आना चाहिए, मतलब m या c कह लो, c आया, आ गया c, और फिर एक्स वाई का डिफरेंस, एक्स वाई मैंने x2 मान रखा y की जगह, तो भाई x1 minus x2 इसका मोड। समझ में आया है ना? कोई दिक्कत है भाई यहाँ तक? अगर हम इस डेफिनेशन को समझ गए तो कोई दिक्कत नहीं भाई, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि भाई by definition of contraction mapping, ठीक है ना, कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग से हमने ये 5 इक्वेशन को तो डिफाइन कर दिया, ठीक है। यहाँ तक हम डिफाइन करने में 1/2 आया है, और देखो यहाँ पर हमने डेरिवेटिव करने के बाद ये स्टेप वैल्यू रखने 1/2 से लेस दिखाया। फिर जो हमने कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग शुरू में ही बताई थी क्या होती है, उसकी डेफिनेशन को सिर्फ यूज किया, दो पॉइंट लेकर उनके डिफरेंस को इस तरह से दिखाया है। तो हम ये कह सकते हैं कि भाई Thus phi is contraction mapping u into v। U into v में क्या है भाई, ये कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग है, ठीक है। तो hence by Banach fixed point theorem, fixed point theorem से फाई हैज, ये बताई थी भाई हमने, ये भी डेफिनेशन में अभी यूज करेंगे इसका, phi has at most one fixed point, one fixed point in U। किस तरह से f x is equal to y, ठीक है, और ये एट मोस्ट वन और x कहाँ से है, u से है। समझ में आया है यहाँ तक? देखो बनाच वाला भी हमने बताया था प्रिंसिपल कि x T complete matrix space है, तो फाई कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग हो तो हम Banach Principal को हम यूज कर सकते हैं। तो 1 1 1 and only 1 x belong to x, phi x is equal to x बताया था ना, तो हमने f x is equal to y लिया है भाई यहाँ पर, समझ में आया है। तो देखो भाई यहाँ तक हुआ, तो यहाँ तक होने के बाद हम ये कह देंगे कि 10 f जो मैपिंग है ना u to v is 1 1 1 1 होगी भाई ये मैपिंग, यहाँ से 1 1 Banach फिक्स प्रिंसिपल से हमने ये 1 1 दिखा दिया। 1 1 की ये तो कंडीशन होती है कि f of x is equal to y, तो 1 1 और where v is equal to f of u, तो हम क्या कह सकते हैं f is invertible. तो f क्या है, इन्वर्टिबल होगा भाई, ठीक है भाई। आशा करता हूँ यहाँ तक समझ में आया है। थोड़ा और काम है फर्स्ट पार्ट में, अभी मैं एक बार रिवाइज करवा देता हूँ क्या हुआ है। देखो हमने f dash ए को इक्वल टू ए माना है, फिर इसको डिफाइन किया है और डिफाइन करते फिर f D C dash mapping थी तो ये इसमें बिलोंग करेगा, फिर कंटिन्यू थी तो हमने ये एक इक्वेशन ये ध्यान में रखनी है, एक ये, और फिर यहाँ से ए पुट कर दिया तो इक्वेशन नंबर 2 होगी भाई। और फिर हमने फाई मैपिंग की है डिफाइन, फिर y is equal to f x लिया है तो यहाँ से phi x is equal to x आ गया। x आने के बाद फिर हम x fix point हो गया भाई, y is equal to f x लिया तो x fix point हो गया। और अब x को हम फिक्स पॉइंट लेकर चल रहे हैं तो y is equal to f x आना चाहिए, तो x को फिक्स तो ये हो जाएगा, ये जीरो नहीं हो सकता इन्वर्टिबल दो ब्रैकेट होने के बाद, ठीक है। ये हो गया। ये होने के बाद फिर हमने बताया कि ये कंक्लूजन किया कि y equal to f x है तो x fix point है तो ये है, और ये है तो ये है। और फिर फाई एक्स का हमने डेरिवेटिव किया है, और डेरिवेटिव करने के बाद फाई डैश एक्स और ये 1 और वाई डैश ये बताया था। और ये होने के बाद ए इनवर्स कॉमन लिया है, कॉमन लेने के बाद फिर यहाँ तक, ठीक है। फिर हमने अलग अलग नॉर्म को 1 2 से इनकी वैल्यू को रिप्लेस किया है, फिर 1/2, फिर हमने कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग की दो बिंदु ले गए, यू में से दो पॉइंट लिए हैं, फिर वहाँ से हमने कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग की डेफिनेशन को डिफाइन किया है। और फिर Banach Principal से हमने ये बता दिया कि f x is equal 1 1 हो गया, 1 1 होते हैं हम ये कह देंगे कि एफ यू से भी 1 1 है और u is equal to f u, f invertible है। समझ में आया दोस्तों? आगे देखो हम क्या दिखाएंगे। तो अब हमने प्रूव करना है, we prove that V is open, V is open in Rn, Rn में ओपन है ये V। तो हमने इसके लिए क्या किया, let y not V में है भाई, और then y naught is equal to f x naught, ठीक है। ये हमने वैल्यू डिफाइन कर दी y naught is equal to, क्योंकि f x is equal to y था तो f x naught y naught होगा, तो एक्स not you में है। तो अब देखो let B R x naught, B R x naught क्या है, बी is या B R x naught be an open ball, ये क्या है, एक ओपन बॉल है विद सेंटर, इसका सेंटर भी होगा फिर भाई, इसका सेंटर है तो एक्स not centre है इसका, और रेडियस है जो रेडियस are मान लेते हैं हम, वो ग्रेटर देन 0 है, ठीक है। So small that its closure, closure लेंगे तो बी आर एक्स not, इसका क्लोजर ले लिया भाई हमने, ठीक है। ये जो क्लोजर है लाई कर रहा है भाई, ये लाइज इन you, ठीक है। और we can do this, हम ये कर सकते हैं कि सिंस, क्योंकि you is क्या है, you open set है, U is open set in order to prove, In order to prove that V is open, V is open, V को हमने ओपन दिखाना है, तो इसके लिए देखो हम क्या करें। यहाँ तक हमने क्या किया, V open है Rn में, तो ये बताया y not belong करेगा V में, y not f x naught है, तो b x not एक ओपन बाल मान लिया मैंने, ओपन बाल, और इसका सेंटर x not है और रेडियस r greater than 0 है, और फिर इसका क्लोजर है वो u में बता दिया, तो फिर u क्या ओपन सेट है, तो हमने अपन को करना कि v is open है। समझ में आया है? यहाँ तक समझ में आया है? तो देखो हम क्या प्रूव करना चाहते हैं, we shall prove that, हम ये प्रूव करना चाहते हैं ना कि y belong करे v में, we shall prove that y belong to V whenever y minus y naught की जो वैल्यू है लेस देन लैम्डा r मान ली भाई मैंने, ठीक है। और तो हम यूज करते हैं भैया definition of phi. Now using the definition of phi, phi की डेफिनेशन क्या है भाई, देखो डेफिनेशन ऑफ फाई, डेफिनेशन हम फाई की यूज करेंगे एज इक्वेशन थर्ड। जैसा कि इक्वेशन थर्ड में मैंने बताया था भाई आपसे, देखो क्या थी इक्वेशन थर्ड। इक्वेशन थर्ड ये थी फाई एक्स, एक्स प्लस मैं लिख देता हूँ वाई माइनस एफ एक्स, और यहाँ बार एक ए इनवर्स था, ध्यान हो तो आपका, ठीक है। ये थी भाई इक्वेशन। तो हम इस इक्वेशन में जरा सा चेंज करेंगे, जहां पर x है ना वहां पर x note कर देंगे, ठीक है। करो भाई, फाई एक्स नोट हो जाएगा ये, और ये x note हो जाएगा, तो मैं इस तरफ ले आऊं इसको, ए इनवर्स वाई और ये एफ एक्स है तो यहाँ भी एफ एक्स नोट कर दिया, ठीक है। इतना काम हो गया। इतना काम होने के बाद अब मैं इस पर क्या करूंगा भाई, मोड अप्लाई कर दूंगा। कर दिया भाई हमने मोड अप्लाई। मोड अप्लाई करने के बाद ये काम हमने किया है इक्वेशन थर्ड में, हमने ये बता दिया, ये इक्वेशन थी, और इस इक्वेशन में हम यहाँ पर आ गए भाई। यहाँ पर आने के बाद हम ये बताएंगे कि हम अलग अलग मोड को अप्लाई करें, कर लें भाई। पहले एक बार phi x naught minus x naught ये है, और A inverse y, f x naught को मैंने क्या मानना था, एफ एक्स नोट को मैंने माना था why not है ना, तो why not put कर दो, ठीक है। और जो अब ये मोड है सारे पर है, ये रहा, ठीक है। तो हम इसको यूज करेंगे तो इसको ए इनवर्स अलग अलग मोड अप्लाई करेंगे y minus Y note, ठीक है। तो मोड की प्रॉपर्टी लगेगी, लेस देन इक्वल का निशान आ जाएगा। लेस देन इक्वल का निशान आने के बाद हम यहाँ पर डबल मोड भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसकी वैल्यू को 1 में डिफाइन किया था, ये 1/2 लैम्डा है, तो उन वैल्यू को हमने यूज भी करना होगा। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, 1/2 लैम्डा, और इसको मैंने क्या मानना था, लैम्डा are मानना था ना, लैम्डा are, तो लैम्डा आर पुट कर, लैम्डा लैम्डा गया। तो हम यहाँ पर इसको ये कामयाब करने में रहे कि r/2, r/2 करने के बाद हम ये सपोज कर लेते हैं कि सपोज x belong करता है बी आर एक्स not में, बी एक्स not के क्लोजर में ये बिलोंग करता है भाई, ठीक है। ये हम सपोज करके चलेंगे। तो अब देखो हमने क्या किया, यहाँ तक समझ में आया है ना, यहाँ तक समझ में आया है। तो हमने क्या किया है, हमने ये बता दिया था, और फिर हमने ये मैपिंग उठाई थी थर्ड, और थर्ड में उठाने के बाद एक्स नोट पुट कर दिया था, फिर दोनों तरफ मोड किया था, इस तरफ ले गए, और फिर अलग अलग करने के बाद हम r/2 दिखा दिया और हमने ये सपोज कर लिया, ठीक है। हम लेट करते हैं भाई, अब let phi x minus x naught, यहाँ तो ये समझ में आया था एक्स नोट माई, बस यहाँ पर आप एक्स कर लो और ये एक्स नोट, इस टर्म को हम कंसीडर करके चले। तो इस टर्म को कंसीडर करके चले तो अब हम क्या करेंगे, फाई एक्स ये तो एज it is, यहाँ पर फाई एक्स नोट को तो क्या कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया, और फाई एक्स नोट को ऐड कर दिया, और एक्स नोट तो है ही। देखो फाई एक्स और एक्स नोट है, बस ये टर्म सब्ट्रैक्ट, ये टर्म ऐड, और मोड भी है। यहाँ तक समझ में आया है? यहाँ तक अगर समझ में आया तो अब देखो लेस देन इक्वल का निशान आ जाएगा, क्योंकि मैं मोड को इस पर अलग इस पर अलग अप्लाई करने वाला हूँ। यहाँ पर कर दिया, और यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो phi x naught minus x naught, phi x naught minus x naught. अब इसकी वैल्यू को देखो भाई, मैंने इसकी वैल्यू को तो phi x naught minus x naught r by 2 के इक्वल दिखाया है, तो इसकी तो वैल्यू आ गई भाई। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, जो ये वैल्यू है x minus x naught by 2 आ जाएगी, और ये r by 2 है, तो इक्वेशन 5 में देखो ये कैसे आ जाएगी। देखो अगर हम 5x1 दो एक x वहाँ पर x x note लिया है तो 1/2 और x minus x note, तो वही किया है x minus x naught 1/2, ठीक है ना, 1/2 लगाओ यहाँ r/2। अब ये होने के बाद जैसे y minus y note को क्या मानना था हमने, वो तो हम सिंपल इसकी वैल्यू को नहीं r/2 और ये r/2, r/2 r/2 is equal to r, ठीक है। तो हम ये कामयाब सिद्ध करने में रहे कि phi x minus x naught r के इक्वल आ गया, और ये काम हुआ है भाई बाई इक्वेशन 5। ये x minus x naught r के इक्वल हो जाएगा, बाई 2 तो है ही, r by 2 r by 2, ठीक है ना। तो ये हमने इक्वेशन 5 से काम किया, हम r के इक्वल दिखाने में इसको कामयाब रहे। तो फिर हमने r के इक्वल दिखा दिया, तो हम ये कह सकते हैं कि हेंस जो phi x हो गया वो बिलोंग करेगा BR x naught में, ओपन बाल में, ठीक है, ये हो गया। तो हमने यहाँ से it may be noted that, और BR x naught का जो क्लोजर है वो कहाँ पर है, lies in U, and so equation 5 क्या होगी, holds, equation 5 holds if x1 है वो भी BR x naught में गया और x2 है वो भी BR x naught में बिलोंग करेगा। Thus phi is contraction mapping, phi क्या है, कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग है of BR x naught closure into BR x naught closure, ठीक है। अब आप इक्वेशन 5 को देखो, इक्वेशन 5 में मैंने क्या किया था, इक्वेशन 5 थी जो हमने यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग की दो पॉइंट लिए थे और फिर उनका डिफरेंस c आया था x naught minus x naught, definition को डिफाइन किया था। इसी डेफिनेशन को मैंने x naught को x1 को BR x naught में और x2 को भी BR x naught में, तो फिर मैंने एक क्या कह दिया, कॉन्ट्रैक्शन है भाई ये BR x naught closure से BR x naught closure का। तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं कि सिंस BR x naught का क्लोजर है जो is closed subset of Rn, close set of Rn। तो यहाँ से हमें क्या हुआ कि it follows that B R x naught का क्लोजर है वो is complete, क्या है, कंप्लीट है। ये कंप्लीट होने के बाद तो फिर हम ये बताएंगे by Banach fixed point theorem या principle, phi has a fixed point, x belong to B R x naught का क्लोजर, thus y belong करेगा f of B R x naught में, और ये जो सबसेट है किसका, सबसेट या equal, sorry less than equal to है f of u equal to v। तो हमें ये ही दिखाना था सिंस v is open। ठीक है, हमने ये किया है भाई। तो इसमें क्या किया हमने दूसरे पार्ट में, we prove that v open दिखाना था हमने आर एन में। तो लेट हमने मान लिया कि why not we में है और ये y naught f x naught है। बी आर एक्स not था वो ओपन बॉल थी तो सेंटर था और रेडियस ग्रेटर देन 0 थी, क्लोजर you में था तो ओपन सेट था, हमने वी को ओपन दिखाना था और यू था ना ओपन सेट, और y naught less than lambda r के इक्वल था। तो डेफिनेशन फाई की ये थी, थर्ड में हमने बताई थी। तो एक्स not he put किया है, बस एक्स not put करने ये इस तरफ, और फिर मॉडुलस अप्लाई, मॉडुलस अप्लाई के बाद फिर हमने अलग अलग अप्लाई, यहाँ पर नॉर्म अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसकी 1/2 लैम्डा है, तो यहाँ पर ये लैम्डा are के इक्वल था तो 1/2 r/2 आ गया, तो एक्स बिलोंग कर गया भाई, हमने मान लिया कि B R x naught closure में है। ये होने के बाद फिर हमने बताया कि भाई हमने ये कंसिडर किया यहाँ पर let phi x minus x naught, तो फिर इसको ऐड किया, इसको ऐड किया, इसको इसी को ऐड किया, इसी को सब्ट्रैक्ट किया, फिर लेस देन इक्वल टू यहाँ पर अलग अलग मोड अप्लाई किया, लेस देन इक्वल का निशान आएगा, x minus x naught 5 से बताया था और ये आर था तो r/2 हो जाएगा, r/2, ठीक है। और फिर ये हमने यहाँ आर के इक्वल दिखाया है, तो फिर फाइव एक्स इसमें बिलोंग कर गया बी आर एक्स not में, तो हमने नोट किया कि ये लाई कर रहा है भाई यू में, और इक्वेशन 5 में फिर x1 B R x naught में x2 भी बी आर एक्स not में, फाइव क्या होगी कॉन्ट्रैक्शन मैपिंग, u2 इस बी आर एक्स not to इसके क्लोजर से इसके क्लोजर तक B R x naught closure into B R x naught, since B R n x close subset of R n, तो बी आर एक्स not complete हो जाएगा। बनाच फिक्स से हमने बता दिया कि एक्स बिलोंग कर रहा है वाई बी आर एक्स not में, ठीक है। और तो फिर हमने ये बता दिया कि we open है भाई। आशा करता हूँ समझ में आया हो।
तो अगर फिर भी कुछ आपकी इसमें कमी लग रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हमारे मेल पर मेल कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को। धन्यवाद दोस्तों, फिर कभी हम आपके सामने होंगे किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।